हीमाचल में कर uno के बाद प्रवासी मज़ूरों की मुश्कलें भी बढ़ने लगी हैं हं मिर्पुर में भी जम्मू कश्मीर से रोजी रोटी के तलाश में दशकों से आ रहे Eyquin मज़ूरों को ऊंक्तराने के लाले पड़ते नजरा रहे हैं हामिरपूर में करीब दो दर्जन जम्मू कश्मीर के दिहारी लगा कर काम करनेवाले मजदूरों ने जिला प्रशाषिन और सरकार से राशन महया करवाने की मांग की है गौर्टलभे की हमिरपुर जिला में पिछले 40 सालों से जम्मू कश्मीर से प्रवास्थी मजदूर सर्दियों में रोजी रोटी के तलाश में आते हैं जो पैसे दिहारी से कमाए थे घर भेज दिये हैं और अब खाने के लिए भी पैसे नहीं बचे हैं उन्होंने मांग किये के मुजदूरों के लिए खाने का प्रवंद किया जाए या फिर जम्मू कश्मीर घर भीजवाने के लिए कोई वस्था की जाए ये करो ना फिर लिए बिन्दो गैर आच enorme जाते थे मगर गाडिya भी में बंदो इसलिए मह इसकी आप हरं के हमारे लिए कुछ है कुछ करें कि हम यहां भी बहर का किस के पास जाए किसे मिलें पहले किसी से 100 बाद बात करने के लोगों से मिलना भी बंग है अभी पांच मीना हो गया यहां आएक हो मगर हमारे पास भी कोई एक रुपया खाए यह लिए तो इसलिए अपील है गुर्मेंट से हमारे को कुछ न कुछ अज़दा करें एक अन्य मजदूर ने पताए कि काफी दिनों से वे बिना कामकास के घूम रहे हैं उन्होंने सरकार से मांग की है कि इस आपदा की घड़ी में साथ दें और खाने के लिए राशन तक महया नहीं है इसलिए सरकार जल्द राशन उपलब्द करवाए असर मेरे को भी 18 साल होगे यहां सर रहते हुए काम करते हैं हमारे को ठीक जाम कश्मीर की दिखित होगे पंच-छे मिने वहां बंद रहे पिर दो ड़ाइ मिने होगे यहां मज़ूरी करते हैं और यहां बहुत दिखते हैं होगे असर हमें कोई खाने पीने के सामान भी नहीं, कुछ नहीं, लद्ला के सिवा कोई सहारा नहीं होगे असर बहुत दिखते हैं सामने आए हैं हमारे लिए. इसलिए थोड़ा गौर्म सर हम ये अपील करना चाहते हैं गोव्मेट अगर जाने के लिए ट्रास्पोर्ट नहीं देते हैं तो खाने पीने के लिए कुछ देना चाहिए हम दिहाडी दार आदमी हैं 400 रुपी दिन का दिहाडी लगा के खाना पीना खाते थे आज चार पांच दिन से हमें सही बेले बेटे हैं हमारे पास कुछ ही नहीं जो हमने रुपीया दर्स पांच कमाया था वो बचों के लिए बेज़ दिया है वहाँ गर के लिए हमारे पास ना राशन है कुछ नहीं है सर काने दूद के लिए भी कुछ नहीं है